Hello everyone, this is SHIVANGI, welcome to SHIVclasses. Video में डिस्कस करने वाले हैं हम यूनिट टू के तीन न्यूमेरिकल्स। लास्ट वीडियो में भी हमने यूनिट टू के तीन न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे करे थे। तो ये पार्ट टू है आपका, पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और आपको सारी वीडियोस करनी है, चाहे वो कितने साल पुरानी है, एक साल दो साल, ठीक है। आप जो भी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपका फर्स्ट ईयर है, सेकेंड ईयर है, तो जिस भी चीज़ की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो भी ईयर की और जिस भी सब्जेक्ट की अगर किसी की बैक है, ठीक है, तो पूरी वीडियोस आपको करनी है, एक भी वीडियो स्किप नहीं करनी है प्लेलिस्ट में, क्योंकि मैंने जो है एक पूरा सिलेबस जो है कवर नहीं कराया। किसी भाई किसी सेशन में कुछ टॉपिक कवर करे हैं, किसी सेशन में कुछ टॉपिक कवर करे हैं, तो इसी तरीके से जो है वीडियोस अपलोडेड हैं। तो अगर वो चार साल पुरानी भी वीडियो है तो भी वो आपको करनी है, ठीक है। तो बात करते हैं, अब क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। तो हमें यहाँ पे दो इक्वेशन दे रखी है, पी और क्यू, ठीक है। तो इसको हमें क्या करना है, बहुत सिंपल है। पी और क्यू हमें दे रखा है। फर्स्ट पार्ट में हमें इसका सम निकालना है पी और क्यू का, और दूसरे पार्ट में इनका डिफरेंस निकालना है, इनको माइनस करना है, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो और इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, इसको सॉल्व करने से पहले NEERAJ PUBLICATION IGNOU help books पे काफ़ी अच्छा ऑफर लेके आया हुआ, DIWALI OFFER चल रहा है, आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। और मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं आप SC2023 का, तो स्पेशल डिस्काउंट और मिलेगा। सभी जो डिटेल्स हैं डिस्क्रिप्शन में, अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। तो फर्स्ट पार्ट पे आते हैं, पी और क्यू को क्या करना है, हमें प्लस करना है, ऐड करना है। तो पी की वैल्यूज़ लिख ली, क्यू की वैल्यूज़ लिख ली, ठीक है। इसको ब्रैकेट में क्यों लिखा है, क्योंकि इसका जो फर्स्ट डिजिट है वो माइनस में है, ठीक है। तो माइनस का जहाँ भी हो उसको हमेशा पहले ब्रैकेट में लिखो, ठीक है, उसके बाद ओपन करो उसे। तो ये फर्स्ट वाली एज इट इज़ लिख दी, सेकंड वाली भी प्लस माइनस, यहाँ माइनस आएगा, ठीक है, ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस, ठीक है। फिर ये भी ये प्लस का है माइनस का है, तो प्लस माइनस माइनस, ये दोनों प्लस के हैं तो प्लस आ गया। तो जो हमें इक्वेशन दे रखी थी वही मैंने यहाँ लिखी है, बस अब हमें हमें इनको सॉल्व करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। ये माइनस का माइनस है यहाँ पे, ये चीज़ ध्यान रखना आप लोग। अब देखो ये फोर एक्स प्लस का था, फोर एक्स स्क्वायर, और ये फोर एक्स स्क्वायर माइनस का था, तो माइनस प्लस माइनस, ठीक है, तो ये दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो गए यहाँ पे। बाकी हमें देखना है कि आ, सभी में जो वेरिएबल्स हैं वो अगर सिमिलर हैं, अगर प्लस माइनस होना है तो ठीक है, अदरवाइज उनको आप एज इट इज़ लिख सकते हैं। अब यहाँ देख सकते हैं आप माइनस थ्री एक्स वाई है, यहाँ भी थ्री एक्स वाई है, ठीक है, दोनों के यहाँ पे जो वेरिएबल्स हैं वो सेम है, पावर भी सेम है, दोनों लीनियर है, तो एक्स वाई एक्स वाई है, ठीक है। आगे दोनों के क्या है, थ्री है और माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं, और लेकिन साइन किसका आता है, माइनस का, तो माइनस सिक्स एक्स वाई आ गया, ठीक है। फाइव वाई के साथ कुछ नहीं है, एज इट इज़ लिख दिया, फाइव वाई स्क्वायर है वो भी एज इट इज़ लिख दिया। क्लियर हुआ। पावर के अकॉर्डिंग जो है प्लस होते हैं, लीनियर होंगी, लीनियर से क्वाड्रेटिक है तो क्वाड्रेटिक, क्यूबिक वाली है पावर तो वो प्लस एडिशन सब्ट्रैक्शन होगा उनका, ठीक है, उसी तरीके से होता है, इतना तो आपको पता होगा। तो हमारा क्या है, minus six x y five y plus five y square. अब इन दोनों में क्या कॉमन है, फाइव वाई कॉमन है, तो मैंने क्या करा, इन दोनों में फाइव वाई कॉमन ले लिया। अब फाइव वाई कॉमन लेने के बाद फाइव वाई कॉमन लेने के बाद यहाँ क्या बचा, ये तो फाइव वाई बाहर आ गया, वन बचा, यहाँ से फाइव वाई कॉमन लिया, ठीक है, तो एक वाई यहाँ बच गया, फाइव और वाई तो बाहर आ गए, कॉमन ले लिया। अब हमने हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, minus six x y five y one plus y, ठीक है। अब ये पूरी एक डिजिट है, तो अब इसमें इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, वाई कॉमन आ रहा है, तो इन दोनों में वाई कॉमन ले लिया, तो यहाँ से क्या बच गया, माइनस सिक्स एक्स, यहाँ से वाई बाहर चला गया है, तो क्या बचा यहाँ पे फाइव वन प्लस वाई, ठीक है। सिंपल सा सॉल्यूशन है, एक एक स्टेप करके आप लोग देखना, नोट करना, तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं दूसरे पे, इसमें हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, डिफरेंस करना है। पी वाली जो इक्वेशन थी वो लिख ली, वाई वाली इक्वेशन जो लिख ली, और बाहर माइनस है, ठीक है। जब भी माइनस का साइन होगा तो आपको जो नेक्स्ट वाली जो भी इक्वेशन रहेगी उसको हमेशा ब्रैकेट में रखना, क्योंकि माइनस की वजह से ब्रैकेट के अंदर के साइन जो है वो चेंज होते हैं, एडिशन में नहीं होते लेकिन माइनस में ज़रूर होते हैं चेंज। फर्स्ट वाली इक्वेशन एज इट इज़ लिख दी पहले। अब देखो यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है। ये माइनस है, ये भी माइनस है, तो ये प्लस हो गया, ये माइनस है और ये प्लस है, तो यहाँ क्या हो गया, साइन चेंज हो गया, ये माइनस हो गया, ठीक है। अब वही देखेंगे भाई किस किस के यहाँ पे जो वेरिएबल्स यहाँ सेम है, एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, ठीक है, और दोनों प्लस के हैं तो four x square, four x square कितना हो गया, एट एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। यहाँ माइनस थ्री एक्स वाई है, ये प्लस का थ्री एक्स वाई है, तो ये कैंसिल हो गए। यहाँ पे फाइव वाई है, वाई क्या है कोई नहीं, एज इट इज़ लिख दिया, प्लस का साइन जिसका जो हो वो, और minus five y square. Similarly इन दोनों में क्या कॉमन है, फाइव वाई कॉमन है, लिख दिया, क्या बचा यहाँ पे, फाइव वाई कॉमन है, तो यहाँ क्या बचा, वन बच गया, इधर से फाइव वाई बाहर आ गया, और यहाँ पे फाइव वाई हमने कॉमन लिया तो सिंगल वाई जो था वो यहाँ पे ब्रैकेट में बच गया। एट एक्स स्क्वायर, अब इनमें आगे कुछ कॉमन नहीं है तो बस हमारा यहीं पे ये जो क्वेश्चन है वो ख़त्म होता है, ठीक है। तो एक बार जूम करके दिखा दूँ फर्स्ट पार्ट, ता, ताकि आप अच्छे से नोट कर लो, ठीक है। बाकी वीडियो एक बार दोबारा रिपीट कर लेना ताकि आपको जो है समझ में आ जाए किस तरीके से सॉल्व कर रहा है। वैसे इतनी कॉम्प्लिकेटेड जो है यहाँ कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है, कोई सॉल्व नहीं करा है, सिंपल सिंपल स्टेप है यहाँ पे। अब आते हैं प्रोडक्ट मल्टीप्लिकेशन करनी है, सिंपल मल्टीप्लिकेशन है, दो ब्रैकेट्स हैं, दोनों की मल्टीप्लाई करनी है। ब्रैकेट्स में मल्टीप्लाई कैसी होती है, जो पहला ब्रैकेट होता है उसका दूसरे ब्रैकेट के जो भी एलिमेंट्स हैं उनसे सबसे मल्टीप्लाई। फर्स्ट एलिमेंट उठाओ पूरे से मल्टीप्लाई, सेकंड एलिमेंट उठाओ पूरे से मल्टीप्लाई, थर्ड उठाओ पूरे से मल्टीप्लाई, ठीक है। पूरे जो भी एलिमेंट्स हैं ब्रैकेट के अंदर जो भी वेरिएबल डिजिट्स जो भी लिखी है वो आपको सारी मल्टीप्लाई करनी है। सिंबल बस आपको साइन का ध्यान रखना है, प्लस का माइनस का, तो साइन चेंज हो जाएंगे। फोर की टू से कितना आ गया एट। अब यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर पावर क्या हो जाएंगे प्लस, एक्स की पावर कितनी आ गई फोर। मल्टीप्लिकेशन में जब बेस सेम होता है तो पावर क्या हो जाती है प्लस हो जाती है। फोर सेवन जा कितना हो गया ट्वेंटी एट, ठीक है। वेरिएबल्स अलग अलग है तो जो वेरिएबल्स है वो एज इट इज़ लिख दिया, इसका एक्स स्क्वायर था इसका वाई था तो एक्स स्क्वायर वाई लिख दिया। फिर अब ये देखो यहाँ माइनस है और टू किसका है प्लस का, थ्री टू जा सिक्स तो माइनस आ गया, प्लस माइनस माइनस। यहाँ पे एक एक्स है यहाँ दो एक्स है तो एक्स की क्यूब आ गई और वाई एज इट इज़ आ गया, ठीक है।
थ्री के इंटू सेवन से हुई थ्री सेवन जो ट्वेंटी वन। अब ये थ्री के आगे माइनस है और सेवन के आगे माइनस है, माइनस माइनस, तो यहाँ ये प्लस का हो गया। थ्री सेवन जा twenty one, x as it is आ गया, वाई दो है तो वाई का स्क्वायर हो गया। क्लियर हुआ? फिर फाइव की इंटू टू से ही फाइव टू जा टेन, ठीक है, y x square y as it is आ गया। भाई यहाँ पे एक्स के साथ एक्स स्क्वायर है और उसके साथ वाई है तो हमने लिख दिया। फाइव की इंटू सेवन से ही फाइव सेवन थर्टी फाइव और दो y y y into y कितना वाई स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ प्लस माइनस नहीं हो रहा, सारे जो है सबकी पावर अलग अलग हैं, तो यहाँ कुछ प्लस माइनस नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे माइनस ट्वेंटी एट और आ, हाँ यहाँ पे हो रहा है। आप देखो अब मेरा ध्यान गया यहाँ पे, तो इसलिए आप लोग एक बार जब भी, भी कोई मैथमेटिकल क्वेश्चन होता है ना तो उसको ध्यान से देख लीजिए कि कुछ ना कुछ रह जाता, कई बार हो जाता कि कैलकुलेशन पे ध्यान नहीं जाता है। आप देखिए अभी मेरा ध्यान गया यहाँ पे, यहाँ minus twenty eight x square y है और यहाँ पे क्या है टेन एक्स स्क्वायर वाई है। देखो यहाँ पे पावर जो है सेम है, एक्स स्क्वायर है और वाई की पावर जो है वन है, तो ये दोनों यहाँ पे सॉल्व हो सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एट एक्स की पावर फोर, ट्वेंटी एट माइनस का है और ये प्लस का है, ठीक है, ट्वेंटी एट माइनस का है प्लस का है, तो twenty eight plus eight plus ten, ठीक है, माइनस करना है प्लस माइनस माइनस, तो कितना आ जाएगा minus eighteen x square y, eighteen x square y, ठीक है, और बाकी सारी डिजिट जो है एज इट इज आ जाएंगी, six x cube y, x cube y, आइए आप लोग बाकी नोट कर लेना, ठीक है, twenty one x y square और minus thirty five y square, ठीक है, लास्ट में ये बच जाएगा। बस इन दोनों को और सॉल्व करना है नेक्स्ट स्टेप में, फिर बाकी एज इट इज़ लिख देनी है। क्लियर हुआ?
सिंपल सी कैलकुलेशन थी, ठीक है। तो कई बार होता है कि रह जाता है या कुछ मिस्टेक हो जाती है प्लस माइनस में, तो एक बार आप लोग जब भी कैलकुलेशन के जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो एक बार ध्यान से देख लें, ठीक है। जल्दबाजी में हो जाता है, कई बार गड़बड़ हो जाती है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.